हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू मैं चैनल आज इस वीडियो में है आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ट्रांस्पीरिशन इन फ्लांट्स क्या होता है जो यह प्रोसेस यू किस तरह से होता है तो जो आप अठाल ने नान दोड़ने लिघती आहें है। सबसे पहले जो समझना पड़ ऊती हैं Works जड़ी होती हैं जूमें और फेलिब हीं जो एक प्लांट प्लांट करता है जो जालम पूरे ट्री में उसको सप्लाई करता है जो इन मिनरल वाटर होता है और जो excess of water रवता है जो बहार release करेगा उसे हम बोलते है transpiration process आगे example के साथ मैं आप लगों को समझाता हूँ यह पतिया है यहाँ पे तो इसमें बहुत सारे cells होते है stomata opening cells होते है तो daytime में जब transpiration process होता है जो stomata cells होते हो जादा open होते है जादा active transpiration process होता है leaves के तुरू इसमें cells होते है और बकी lentical cells होते है जैसे कि यह जो है इसमें थोड़े-थोड़े dots आपको दिख पा रहे होंगे इसमें lentical cells बोलते है इसकी वज़ा से भी transpiration process होता है वैसे mainly जो होता है वो leaves से ही होता है जो इतने pores होंगे इसमें उसकी वज़ा से excess of water बहार release होगा environment में water vapor की form में तो यह है हमारा transpiration process conclusion यही है कि जो roots है उसका काम होता है minerals को absorb करना और xylem का काम है इसका काम होता है water को release करना बहार water vapor की form में तो इतना सा है बस जो ट्रांस्पीरेशन प्रोसेस है वो होता है स्टोमेटा की वज़ा से जो लीव में होता है स्टोमेटा सेल्स होते उसमें उसकी वज़ा से होता है और लेंटी सेल्स होते है लेंटी सेल्स बोलते है पिछे मैंने लेंटी गल सेल्स बोल दिया था गलती से प्रनाउस हो गया था लेंटी सेल्स होते है उसकी वज़ा से भी ट्रांस्पीरेशन प्रोसेस बहुत active वैसे जो मेंली ट्रांस्पीरेशन प्रोसेस होता है उस्टोमेट